हे विनर्स, आज हम law of attraction को बहुत ही साइंटिफिकली समझने वाले हैं और ये देखेंगे कि ये हमारी जिंदगी में मिरेक्युलस रिजल्ट्स कैसे लेकर के आ सकता है और कैसे लगातार ये हमारे लिए काम कर रहा है। तो इसको मैं शुरू करना चाहूंगा द लॉ ऑफ कर्मा से। और ये लगभग हर एक रिलीजन का सबसे फंडामेंटल कॉन्सेप्ट है, चाहे वो हिंदुइज्म हो, जैनिज्म हो, बुद्धिज्म हो, सिखिज्म हो, क्रिश्चियनिटी हो या और भी बहुत से रिलीजन्स। और श्रीमद् भगवत गीता में कर्म फल के सिद्धांत के बारे में बहुत डिटेल में बताया गया। कर्म फल का सिद्धांत यानी कि द लॉ ऑफ कर्मा ये बताता है कि हमने जिस भी तरह का कर्म किया है उसी तरह का फल वो हमें मिलेगा, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, उसका रिजल्ट हमें मिलना ही मिलना है। और एक बहुत एंशिएंट ग्रीक फिलोसोफर हुए एरिस्टोटल, उन्होंने भी इसके बारे में काफी बात की है। रेने डेकार्ट बहुत बड़े फिलोसोफर हुए, उन्होंने भी इसके बारे में बात की है। इनफैक्ट आइजैक न्यूटन से लेके एल्बर्ट आइंस्टीन हो या स्टीफन हॉकिंस, इन सब ने इसके बारे में बहुत ही डिटेल में बात की है। और इसको इन्होंने बोला the law of cause and effect, और इसी को सबसे बड़ा फंडामेंटल प्रिंसिपल माना गया पूरी दुनिया के लॉज का। The law of reaping and sowing, Bible ऐसा बोलता है कि जो बोएंगे वही काटेंगे, जो बांटेंगे वही मिलेगा। अब जो भी कर्म है उसका फल हमें मिलना ही मिलना है। तो कर्म का मतलब सिर्फ फिजिकल एक्शन ही नहीं है। कर्म के दो अर्थ निकलते हैं, एक है क्रिया और दूसरा है कामना। क्रिया का मतलब है फिजिकल एक्शन और कामना का मतलब है मेंटल एक्शन। मतलब जब भी हम कर्म की बात करते हैं तो बहुत से लोग ये बोलते हैं कि यार मैं काम तो बहुत बढ़िया कर रहा हूं लेकिन रिजल्ट उतना नहीं मिल रहा। तो इसका मतलब वो सिर्फ अपनी लाइफ के 50% कर्म को देख रहे हैं। इनफैक्ट वो हो सकता है 10 या 12 या 5 या 2% ही कर्म हो, क्योंकि हमारी लाइफ को बहुत बड़े तौर पर जो चीज गवर्न करती है वो है हमारे थॉट्स, यानी हमारे विचार, जिसको कामना बोला गया। एक बहुत खूबसूरत शब्द हमें दिया जाता है, अक्सर आपने भी सुना होगा कि हमारी नियति में जो है हमें वही मिलेगा। नियति मतलब जो डेस्टिनेशन, जो भाग्य में लिखा होगा वही मिलेगा। इसको ऐसे जोड़ा जाता है नियति शब्द को। लेकिन क्या आप जानते हैं नियति का मतलब जो कल को हमें मिलने वाला है वो नियत से बना शब्द है। नियत का मतलब है इंटेंशन, और इंटेंशन एक मेंटल एक्शन है। और law of attraction जिस प्रिंसिपल पर काम कर, करता है उसे कहा जाता है लाइक अट्रैक्ट्स लाइक का प्रिंसिपल, यानी सिमिलर दो चीजें आपस में एक दूसरे को attract करती हैं। और यही कर्मफल के रूप में कहा जा रहा है कि जिस तरह का कर्म होगा, चाहे अच्छा या बुरा, उसी के अनुरूप फल मिलेगा। तो यहां पर एक स्टेटमेंट को कोट करना चाहूंगा निकोला टेस्ला की, जिन्होंने ये बोला था कि if you want to find out the secrets of this universe, think in terms of energy, frequency and vibration. अगर ब्रह्मांड के रहस्यों को समझना है तो इसको समझने के लिए एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन की नजर से इस ब्रह्मांड को देखना शुरू करो, रहस्य खुलने शुरू हो जाएंगे। तो हम भी वही करते हैं, इस सारे सिस्टम को एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन के नजरिए से देखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एनर्जी की। और हमें आइंस्टीन भाई साहब ने बहुत साल पहले बता दिया था कि एवरीथिंग इज एनर्जी, सब कुछ एनर्जी है। तो जब हम थॉट्स की बात करते हैं तो वो भी एनर्जी है, और जब हम किसी फिजिकल मटेरियल वर्ल्ड में किसी भी चीज की, कोई कैमरा, कोई माइक या कोई गाड़ी या पैसा, किसी भी चीज की बात करते हैं तो वो मटेरियल एनर्जी है, लेकिन है एनर्जी। हाँ, उस एनर्जी को या उस पार्टिकल को हमारी नजरें पार्टिकल के तौर पर देख, फील, महसूस कर रही हैं, लेकिन एक्चुअल में अगर उसको क्वांटम वर्ल्ड में देखा जाए, जिसका मैंने जिक्र किया द डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का, तो वहां पर वो एनर्जी की तरह ही बिहेव कर रहा है जहां पर ऑब्जर्वर नहीं होता। तो ये बहुत क्लियर हो जाता है कि सब कुछ एनर्जी है, जो भी हम पाना चाहते हैं और जिस तरह के हम विचार लेते हैं वो भी। तो मैं चाहता हूं कि आप जिंदगी में जो भी चीज मैनिफेस्ट करना चाहते हो उसको बहुत क्लियर इंटेंशन से, बहुत सही तरीके से और प्रोसेस से कर पाओ। और इसी के लिए जो हमारा वर्कशॉप है, जो हमारा इवेंट है, चार दिन लगातार मैं अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ टाइम स्पेंड करता हूं, इन्वेस्ट करता हूं, ताकि वो इस सही पैटर्न के साथ कनेक्ट कर पाएं जिसने मेरी भी लाइफ में बहुत बड़े-बड़े चेंजेस लेकर के आया, वो आपकी भी लाइफ में ला पाए। तो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक कीजिए, रजिस्टर कीजिए, इवेंट में मिलिए, क्योंकि सिर्फ इतना नहीं है law of attraction, इसके बहुत ब्यूटीफुल से और कॉन्सेप्ट्स हैं साइंटिफिक एविडेंसेस के साथ, जो कि उस इवेंट में मैं आपके साथ शेयर करता हूं। तो बिल्कुल भी नहीं भूलना, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जरूर क्लिक कीजिए और जुड़िए मेरे साथ। एनर्जी के बाद निकोला टेस्ला ने बोला कि दूसरी चीज है वाइब्रेशन। अब vibration, the law of vibration ये बोलता है कि एवरीथिंग मूव्स, नथिंग रेस्ट्स। कुछ भी चीज रुकती नहीं है। जब से बिग बैंग हुआ तब से सब कुछ मूव ही कर रहा है। मूव करने का मतलब है कि वाइब्रेट कर रहा है। सब एटॉमिक लेवल पर अगर जाएं तो सब कुछ ही वाइब्रेट कर रहा है, रुका हुआ कुछ भी नहीं है। हमारा माइंड लगातार वाइब्रेट करता है और ईईजी मशीन उसको बहुत इजीली मेजर कर पाती है। आपने कई बार वो ईईजी चार्ट्स देखे भी होंगे, और वो लगातार कुछ वेव्स को रिलीज करता है। और आज बहुत बड़ी-बड़ी ऐसी कंपनीज, अगर आप गूगल करोगे तो आपको इनकी बहुत इजीली इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि जो इस चीज के ऊपर काम कर रही हैं कि कैसे हमारे माइंड से ही सब कुछ गवर्न किया जा सके, हमारे माइंड से ही सब कुछ ऑपरेट किया जा सके, ये जो ब्रेन वेव्स निकलती हैं इनसे। और आज ऐसे आप देखोगे टॉयज बन रहे हैं, अब तो मार्केट में शायद आने भी लग गए हैं। एक बहुत बड़ी कार बनाने वाली कंपनी एक व्हील चेयर पर काम कर रही है, जो कि वो पैरालिटिक पेशेंट्स के लिए, जिनको पैराल-, पैरालिसिस हो चुका है, उनके लिए बना रही है कि पैरालाइज्ड इंसान जब उस चेयर के ऊपर बैठेगा और वो सोचेगा लेफ्ट तो चेयर लेफ्ट हो जाएगी, वो सोचेगा राइट तो वो चेयर राइट हो जाएगी, सिर्फ ब्रेन वेव्स को पढ़ करके, जो उसने सोचा, थॉट लिया, उसको पढ़ करके। अब ये ब्रेन वेव्स की मैं बात क्यों कर रहा हूं, ये बहुत जरूरी है इसको समझना।
अब ये जो पूरा का पूरा ब्रह्मांड है, या मैं इसको यूनिवर्स बोलता हूं, आप इसको कोई भी डिवाइन एनर्जी या जो भी आप इसको शक्ति को नाम देना चाहें आप वो दे सकते हैं अपने रिलीजन के अकॉर्डिंगली, अपनी समझ के अकॉर्डिंग। क्वांटम फिजिक्स ये बात बोलता है कि लगातार ये यूनिवर्स और हम यूनिवर्स से लगातार कम्युनिकेट कर रहे हैं, ये कम्युनिकेशन कभी भी रुका नहीं है। तो ये कम्युनिकेशन हो कैसे रहा है, या वो जो ऊपर वाला है उस तक हमारी बात पहुंच कैसे रही है? क्या वो Hindi, Punjabi, Gujarati, Marathi, Tamil, Telugu, Malayalam, Kannada, French, Japanese, Spanish, Italian, Mandarin या कौन सी भाषा समझता है? इतना बड़ा ब्रह्मांड है जिसके बहुत छोटे से प्लैनेट पर हम लोग रहते हैं, और ऐसा आज you know कहा जा रहा है कि हमारी तरह और मिलियंस ऑफ प्लैनेट्स हो सकते हैं जिन पर जीवन हो सकते हैं। इस बात की बहुत ज्यादा संभावनाएं हैं, तो पता नहीं उनकी कितनी और लैंग्वेजेस होंगी। तो उस ब्रह्मांड से कम्युनिकेट करने के लिए लैंग्वेज तो हमारी पांच सेंसेस के लिए, जो ये पांच सेंसेस वाले जीव है ना, <laughs> इनके लिए बनाई गई। उस यूनिवर्स से कम्युनिकेट करने का सबसे बड़ा साधन था, जैसे कि निकोला टेस्ला ने बोला कि ब्रह्मांड के रहस्यों को समझना है तो एनर्जी, फ्रीक्वेंसी और वाइब्रेशन को समझो। हम जो यहां से रिलीज कर रहे हैं ब्रेन वेव्स, ये उससे, हम इस यूनिवर्स से और ये यूनिवर्स उसके थ्रू हमसे कनेक्टेड है। तो हमने ये समझा कि सब कुछ एनर्जी है, सब कुछ वाइब्रेट कर रहा है, और वो जिस लेवल पर वाइब्रेट कर रहा है उसको बोला जाता है उस पर्टिकुलर चीज की फ्रीक्वेंसी। ठीक उसी तरह हमारे ब्रेन में भी, जैसे मैंने बताया, alpha, beta, theta, delta, gamma, अलग-अलग तरह के वेव पैटर्न्स क्रिएट होते हैं, और ये वेव पैटर्न्स की अपनी एक फ्रीक्वेंसी है। और लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, ये इस चीज पर डिपेंड करता है कि किस तरह के वेव पैटर्न्स, किस तरह की फ्रीक्वेंसी हम रिलीज कर रहे हैं, उसी तरह के उसी लेवल पर वाइब्रेट करने वाली चीजें या फल हमारी जिंदगी में हमें प्राप्त होता है। अब आपके साथ एक बहुत जरूरी लॉ शेयर करता हूं। इस लॉ को कहा गया the law of pure potentiality, और इसको दीपक चोपड़ा ने अपनी book the seven spiritual laws of success में बहुत ही क्लियरली समझाया है। इनफैक्ट शायद सबसे पहला लॉ ही यही है, the law of pure potentiality, और इसको लिया गया अद्वैत वेदांत से। इसमें बल्कि दीपक चोपड़ा ने एक मंत्र भी दिया है, ओम भवम नमः, और भवम का एक्चुअल में मतलब है एग्जिस्टेंस, यानी बीइंग, होना। तो the law of pure potentiality बोलता है कि हर चीज की सिमिलर पॉसिबिलिटीज, प्रोबेबिलिटीज, संभावना इस पूरे ब्रह्मांड में मौजूद है, हर चीज की। या अगर आप उसके थॉट को क्रिएट करते हैं तो सेम उसकी प्रोबेबिलिटी को, पॉसिबिलिटी को आप क्रिएट कर देते हैं। तो एक एग्जांपल से समझते हैं। आपने जिंदगी में कोई चीज पाना आप चाहते हो और आपने उसका पर्टिकुलर एक थॉट लिया कि आप वो पा चुके हो, आपने उसको थॉट प्रोसेस में अपने क्रिएट किया, तो वो जो थॉट आपने लिया है उसने एक पॉसिबिलिटी, एक you know model के तौर पे आप समझो कि वो मॉडल कौन सा <laughs> मतलब कार का मॉडल के तौर पर आप समझो कि आपने उसकी एक पॉसिबिलिटी को क्रिएट कर दिया है इस क्वांटम फील्ड में।
एक जो और आइंस्टीन ने हमें बताया कि energy can never be created nor destroyed, it can only be transformed. तो आपने एक एनर्जी को एक थॉट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म किया, उसके बाद अब वो थॉट फॉर्म की एनर्जी मटेरियल वर्ल्ड में, फिजिकल फॉर्म में कन्वर्ट हो सकती है। उसकी एक प्रोबेबिलिटी को आपने एग्जिस्ट कर दिया इस ब्रह्मांड में। और हमें अपनी जिंदगी में जो भी चीज चाहिए उसकी सिमिलर एनर्जीज को हम कनेक्ट कर पाते हैं। लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, जो कर्म हम करते हैं और कर्म जो विचार हम ले रहे हैं, थॉट हम ले रहे हैं, विजुअलाइजेशन हम कर रहे हैं, वो भी एक कर्म है जिसके अनुरूप का फल हमें मिलेगा। तो वो क्या बेस्ट प्रोसेस होगा law of attraction का जिसको हर कोई इंसान यूज कर सकता है अपनी लाइफ में अबंडेंस को हासिल करने के लिए, वो बताने से पहले एक आखिरी चीज को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। ये एक स्टेटमेंट के थ्रू आपको समझाता हूं कि we never attract what we want in our life, we only attract what we have और हु वी आर. हमें कभी भी वो नहीं मिलता जो हम चाहते हैं, हमें वही मिलता है जो हमारे पास होता है। अब ये थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्टरी है, लेकिन अगर इसको ध्यान से समझेंगे तो कई परतें खुलेंगी। अगर आपने 92.5 एफएम ट्यून किया है अपने रेडियो सेट पर, तो वो उसी फ्रीक्वेंसी से सॉन्ग को प्ले करेगा जो 92.5 पर आ रहा है। अगर आपने 100 एफएम ट्यून किया है तो वो 92.5 के साथ कभी भी कनेक्ट नहीं होगा। सेम गोज हेयर। आपके यहां पर जो चीज है, मस्तिष्क में, दिमाग में, सोच में, थॉट प्रोसेस में, उसी तरह की चीज को आप अपनी जिंदगी में पाएंगे। इसीलिए मैंने बोला बहुत से लोग लाइफ में कंप्लेंट कर रहे होते हैं जी करते कुछ और है, होता कुछ और है, क्योंकि जो नियत है वही नियति बना रही है। ठीक इसी तरह आपने सुना होगा कि अमीर और अमीर होते जाते हैं, गरीब और गरीब होते जाते हैं। और यहां पर आप कह सकते हैं कि बहुत से हमने तो अमीरों को भी गरीब होते देखा और गरीबों को भी अमीर होते देखा है, लेकिन असल में वो इंसान अमीर हुआ जिसने सोच को अमीर किया, जिसके मेंटल ब्लूप्रिंट्स रिचनेस के थे। और ठीक वहीं पर बहुत से लोग जिनके पास पैसा बहुत था लेकिन वो गरीब हो गए, क्योंकि जिस इंसान के मेंटल ब्लूप्रिंट्स गरीबी के बन गए, जिसने अपनी एनर्जी को गरीबी के मेंटल ब्लूप्रिंट्स में यानी नीयत को गलत करके उनको ट्रांसफॉर्म कर लिया, तो वो कहीं ना कहीं धीरे-धीरे उस फिजिकल अमीरी से भी गरीबी की तरफ चल पड़ता है। तो गरीबी, अक्सर मैं ये बात बोलता हूं कि एक मानसिक दशा है, इट्स अ मेंटल कंडीशन। तो you never attract what you want in your life, you only attract what you have here in your mind. तो अब इसके प्रोसेस में सबसे पहली चीज जिसको हमने समझना है वो है क्रिस्टल क्लियर विजुअलाइजेशन, यानी कि जो भी चीज आप अपनी जिंदगी में पाना चाहते हैं उसको बहुत ही क्लैरिटी के साथ अपनी मेंटल स्क्रीन पर देखिए, उसका एक मेंटल प्रोजेक्शन क्रिएट कीजिए, ऐसे जैसे कि आप उसे ऑलरेडी पा चुके हैं। वांटिंग नहीं कि मैं ये चाहता हूं, नहीं, मैं ये ऑलरेडी पा चुका हूं। मैंने बोला ना, you only attract what you have.
और हमारा दिमाग जो है ये इमेजिनेशन और रियलिटी में बिल्कुल भी फर्क करना नहीं जानता। इनफैक्ट इसको जो इमेजिनेशन है ये रियलिटी से ज्यादा विविड लगती है और हमारे सबकॉन्शियस माइंड में जो इसको रियल लगता है, जो लॉजिक्स को बाईपास कर जाता है, हमारे माइंड को बाईपास कर जाता है कॉन्शियस वाले को, वो सीधा सबकॉन्शियस में जाता है, जो कि हमारी लाइफ के पैटर्न्स बन जाता है, जो कि हमारी हैबिट्स बन जाता है। तो सबसे पहला स्टेप है कि आप विजुअलाइज कीजिए कि जो भी आप अपनी जिंदगी में पाना चाहते हैं वो ऑलरेडी आपके साथ हो चुका है। आप उसको अपनी मेंटल स्क्रीन में, अपने इनर वर्ल्ड में आप उसको होता हुआ देखिए कि वो ऑलरेडी घटित हो चुका है और आपकी जिंदगी का वो एक पार्ट बन चुका है। दूसरा स्टेप कि उस विजुअलाइजेशन में आपने इमोशंस और फीलिंग्स को अटैच करना है। सपोज कीजिए आप लाइफ में कुछ पाना चाहते हैं, सपोज आप एक कोई बहुत बड़ी गाड़ी लेना चाहते हैं, तो आपने उसका एक थॉट लिया कि मैं वो कार ले चुका हूं, ले रहा हूं और सब कुछ हो रहा है मेरे साथ, लेकिन इसमें आपने कोई इमोशन और फीलिंग नहीं डाला, तो क्या रियलिटी में जब आप वो कार लेंगे या उस सिचुएशन में होंगे तो उस टाइम पर भी कोई इमोशन नहीं होगा? होगा, क्योंकि वो आपका ड्रीम है जो पूरा हुआ है। तो उस समय पर बहुत ही ब्यूटीफुल से इमोशंस आपके रिलीज हो रहे होंगे, हैप्पीनेस के, ब्लिसफुलनेस के, जॉय के। तो जो भी हम पाना चाहते हैं वो हैप्पीनेस के साथ एसोसिएटेड है। तो जो भी विजुअलाइजेशन हमने किया है उसके साथ सेम पर्टिकुलर इमोशंस को और फीलिंग्स को रिलीज कीजिए। जो हमारे विचार हैं ये इलेक्ट्रिक इंपल्स क्रिएट करते हैं, जो हमारी फीलिंग्स हैं यानी जो हम बॉडी से फील करते हैं वो मैग्नेटिक इंपल्स क्रिएट करती हैं, और जब हमारे विचार, हमारे इमोशंस और फीलिंग्स मिलते हैं तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंपल्सेस को क्रिएट करते हैं। और इसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंपल्सेस जो क्रिएट हो रही हैं हमारी बॉडी से लगातार, इनको न्यूरोसाइंस हमारा बायो एनर्जी फील्ड बोलता है और स्पिरिचुअलिटी इसी चीज को ऑरा बोलती है। आज से बहुत साल पहले अगर ये बात की होती तो शायद समझ में नहीं आती, लेकिन आज तो ऐसे डिवाइसेस मौजूद हैं जो हमारे चारों तरफ हमारी बॉडी से निकलने वाले ऑरा की इमेज क्लिक करके ये बता सकता है कि हमारी हेल्थ कैसी है, हम किस तरह के थॉट प्रोसेस को एमिट कर रहे हैं, क्योंकि ये सब कलर्स से रेडिएट हो रहे होते हैं हमारी बॉडी के चारों तरफ से ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। थर्ड और बहुत जरूरी स्टेप है सरेंडर। तो जब भी हमने कोई एक विजुअलाइजेशन किया, उसके बाद हम वो पांच मिनट के लिए, एक मिनट के लिए किया, उसके बाद बाकी के तेईस घंटे और अट्ठावन मिनट हम डाउट में, पता नहीं यार होगा कि बात, बंदे ने बात तो बताई थी लेकिन ट्राई करके देख लेते हैं होता है कि नहीं। आपको उस प्रोसेस पे बिलीफ नहीं है। बिलीफ बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। बिलीफ सिर्फ प्लेसिबो इफेक्ट क्रिएट करने का ही काम नहीं करता, बल्कि जो आपने मेंटल प्रोजेक्शन, जो एक मॉडल क्रिएट किया है, उसको स्ट्रेंथन करने का भी काम करता है। तो अगर हमने उसके साथ बिलीफ नहीं रखा, उसको डाउट किया बार बार, या हम फियर में हुए कि यार चाहता तो ये हूं पर नहीं हुआ तो बहुत दिक्कत में हो जाएगा, तो फियर, डाउट और लैक ऑफ बिलीफ को अगर आपने बाकी के पूरे दिन में प्रैक्टिस किया तो कुछ भी हम अचीव वो नहीं कर पाएंगे जो हमने पहले विजुअलाइजेशन किया। इनफैक्ट जो हम डर रहे हैं, जो हम फियर कर रहे हैं, जो डाउट कर रहे हैं, हम उसी को ही कहीं अपनी जिंदगी में attract ना कर लें। और ऐसा बहुत बार आपने जिंदगी में देखा भी होगा कि कई बार हम किसी चीज से डरते रहते हैं ये सोच के कि यार ये ना हो जाए, और वही हो जाता है। तो सरेंडर कर दो, जो भी विजुअलाइजेशन आपने किया है उसके ऊपर डाउट मत करो, क्योंकि ये डाउट कहीं और और के स्टेशन पकड़ेगा और एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी से हम कभी कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो विनर्स, मैं ये उम्मीद करता हूं कि आप इन प्रैक्टिसेस को अपनी लाइफ का एक पार्ट जरूर बनाएंगे और law of attraction से रिलेटेड किसी भी तरह का आपका कोई क्वेश्चन हो तो मैं डेफिनेटली उसको आंसर करना चाहूंगा। आप उसको कमेंट सेक्शन में जरूर ड्रॉप कीजिए, उसका जवाब मैं कमेंट सेक्शन में आपको जरूर से जरूर दूंगा। और हाँ, हमारा जो इवेंट हो रहा है उसको ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। ये इवेंट सिर्फ एक इवेंट नहीं है, बल्कि ये आपकी लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट साबित हो सकता है। और इस इवेंट को हम बिल्कुल ही मनी बैक गारंटी के साथ करते हैं कि अगर हम इस इवेंट से जो वैल्यू आप अपनी जिंदगी में चाहते हैं वो ऐड नहीं कर पाए तो आप चाहें तो अपना अमाउंट रिफंड ले सकते हैं जो भी इन्वेस्टमेंट आपने किया है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर चेक कीजिएगा। आपकी जिंदगी खुशियों से भरी हुई ये दुआ करता हूं। I wish you lots and lots of peace, tons of happiness and bundles of success in your life. Be happy, be alive.